हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे चैनल Daynight Classes पे। तो देखिए, जैसा आप देख रहे हैं इडियम फ्रेज की हम शुरू किए थे सीरीज, इसी क्रम में हम आगे और देख लेके चलेंगे आपको इडियम फ्रेज की क्लास में। इंपॉर्टेंट है, चलिए शुरू करेंगे। शेयर कर दीजिएगा फिर फटाफट वीडियो, और आपके लिए इडियम फ्रेज ये इंपॉर्टेंट होंगे परीक्षा के हिसाब से। पहला हमारा जो दिया हुआ है इसमें, वो दिया हुआ है टर्नड ए डीफ ईयर। हम अंडरलाइन कर देते हैं, जिसका बताना है आपको टर्नड ए डीफ ईयर। इसका अर्थ आपको बताना है। टर्न ए डीफ ईयर का क्या अर्थ होगा? इसका अर्थ ये होगा कि क्या होगा, सरल है, इजी है। तो देखिए, पेड नो हीड, कोई ध्यान ना देना, अनसुना कर देना। हिंदी में अगर कहावत करना, अनसुना कर देना, तो अनसुना करना को क्या होगा, पेड नो हीड, अनसुना कर देना, ठीक। टर्नड ए डीफ ईयर का मतलब किसी बात को ध्यान ना देना। चलिए दूसरे, दूसरा कौन सा है आपका इडियम? आपका है Helena was over head and ear in love with det. इसमें है ओवर हेड एंड ईयर, देखिए अंडरलाइन कर देते हैं, ओवर हेड एंड ईयर्स, ठीक। Over head and ears, ears का अर्थ आपको बताना है। तो हेलेना डेट्री, डेट्रियस के प्यार में ओवर हेड एंड ईयर्स थी, मतलब क्या कि पूरी तरह से डूबी हुई थी, हम्म, तो कंप्लीटली हो जाएगा। इस, ये भी इजी है, हेड एंड ईयर्स का मतलब पूरी तरह से कंप्लीटली। और नेक्स्ट आपका है ऑप्शन, नेक्स्ट है आपका बाई फिट्स एंड स्टार्ट्स। हम अंडरलाइन कर देते हैं, जो आपका इडियम है वह बाई फिट्स एंड स्टार्ट्स, इसका क्या मतलब होगा? ऑप्शन देखिए, इंपॉर्टेंट है ये बाई फिट्स एंड स्टार्ट्स। अगर हम कहें कि अगर आप बाई फिट्स एंड स्टार्ट्स पढ़ेंगे तो सफल नहीं होंगे, इसका मतलब आप अनियमित रूप से पढ़ेंगे। कि जब पढ़ा, जब मन आया तो पढ़ लिया, नहीं पढ़ा, नहीं मन आया नहीं पढ़ा, तो इरेगुलर, इरेगुलरली होगा। क्या होगा? Irregularly. By fits and starts का अर्थ हो जाएगा इरेगुलरली। अगर आप इरेगुलरली पढ़ेंगे तो आप कामयाब नहीं होंगे। तो it is raining by fits and starts, अगर ये भी कह सकते हैं कि मतलब ये बारिश हो रही है अनियमित रूप से, कभी हो रही है कभी नहीं हो रही है, ठीक। इंपॉर्टेंट है, हम दोहरा देते हैं बार बार, इसलिए बोलते हैं याद हो जाए। बाई फिट्स एंड स्टार्ट्स मतलब अनियमित रूप से। वैसे अगला देखिए, नेक्स्ट देखिए क्या है, stand on his feet. Stand on his feet दिया हुआ है आपका इडियम, ये, ये भी इजी है। हम्म? इसमें क्या है कि जैसे कहते हैं ना हिंदी में, पैरों पर खड़े हो जाना, अपने पैरों पे खड़ा हो गया, ठीक, यानी कि सेल्फ डिपेंडेंट बन गया। तो क्या होगा इसका बी ऑप्शन होगा, टू बी इंडिपेंडेंट, पैरों पे खड़ा हो जाना, स्टैंड ऑन his feet मतलब अर्निंग करने लगा, कमाने धमाने लगा, ठीक। तो स्टैंड ऑन his feet का मतलब टू बी इंडिपेंडेंट। नेक्स्ट देखिए है आपका came out of his shell. Came out of his shell का मतलब क्या होगा, इस इडियम का अर्थ क्या होगा? देखिए इसका अर्थ होगा आपका बिकेम मोर सोशिएबल, जो सामाजिक, सामाजिक रूप से और अधिक मजबूत होना, सामाजिक होना, मतलब आप ये कहेंगे और अधिक सामाजिक होना। तो, तो अपनी शेल से बाहर आना मतलब घर से बाहर निकलना, अपनी गुफा से बाहर निकलना, अपनी कोठरी से बाहर निकलना, मतलब लोगों से मिलना जुलना, मिलनसार होना। तो came out of his shell का मतलब बिकेम मोर सोशिएबल, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए जो अंडरलाइन हमने किया है, every political party is at present playing to the gallery. Playing to the gallery का मतलब क्या होगा? हर राजनीतिक party playing to the gallery कर रही है, तो इसका मतलब क्या कर रही है? एडॉप्ट चीप टैक्टिक नहीं है, बिफोलिंग नहीं है, फाइटिंग नहीं है, तो इपीजिंग, खुश कर रही है मॉसेस को, बड़ी संख्या में लोगों को खुश करने में लगी हैं क्या राजनीतिक पार्टियां, हम्म, प्लेइंग टू द गैलरी। तो इस तरह का मतलब हो जाएगा प्लेइंग टू द गैलरी का मतलब लोगों को खुशामद करना, लोगों को मनाना, अपने पक्ष में करना, ठीक। तो गैल-, प्लेइंग टू द गैलरी का मतलब लोगों को खुश रखना, ठीक। चलिए अगला कौन सा हमने लिया है? अगला है his blood ran cold when he heard his uncle was murdered. तो blood ran cold, blood ran cold, ये आपका जो ईडियम है ना, ये है blood ran cold. Blood ran cold, उसका ब्लड सुधार वो कोल्ड मतलब ठंडा ठंडा रूप से बहने लगा, तो इसका क्या होगा? ही वॉज डिप्रेस्ड हो जाएगा। मर्डर की बात सुन के फिर ब्लड रैन कोल्ड का मतलब हो जाएगा क्या? ही वॉज डिप्रेस्ड। जैसे उसने खबर सुनी तो क्या हो गया वो, he was depressed. Blood ran cold का मतलब ही वॉज डिप्रेस्ड, ठीक। चलिए दूसरा क्या है, नेक्स्ट है आपका, देखिए दिया हुआ है a man in the street. A man in the street का क्या होगा अर्थ, क्या होगा? Ordinary person, illiterate person, unknown person या स्ट्रेंजर। तो स्ट्रेंजर नहीं होगा, इसका होगा गली का आदमी, मतलब बिल्कुल common man, ordinary man. Common man होगा मैन इन द स्ट्रीट, गली का व्यक्ति का मतलब हो जाएगा क्या? कॉमन मैन, ठीक। कॉमन, ये तो शब्द कुछ ऐसे हैं जो खुद ही अर्थ दे देते हैं, ठीक। A man in the street तो क्या है, एक साधारण सा व्यक्ति, कॉमन मैन। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट आपका क्या हो जाएगा, he hadn't a leg to stand. इसमें आपका जो अंडरलाइन कर दें हम, he hadn't a leg to stand on, उसके पास खड़े होने के लिए लेग नहीं है, तो इसका मतलब क्या होगा, इसका होगा did not have much hope of getting up. उसके पास खड़े होने के लिए लेग नहीं है, इसका मतलब क्या कि लंगड़ा है, नहीं है, इंजर है, नहीं है, ये किसी का इंतजार कर नहीं, तो उसकी had not a leg to stand on, इसका मतलब उसके पास कोई नो होप, आशा जो थी वो उसके जीवन से चली गई थी, ठीक। ही हैड नो होप का मतलब he hadn't a leg to stand on. अगला क्या है, to cast aspersion, most important, to cast aspersion, इसको नोट कर लीजिए। कास्ट एस्पिरेशन का मतलब हो जाएगा क्या, ऐसी बातें कहना जो दुखदाई हैं, अनप्लीजेंट, दुख भरी बातें कहना, ठीक है। टू कास्ट एस्पिरेशंस, अनप्लीजेंट बातें कहना, ऑप्शन नंबर सी। तो देख लीजिए, टू, टू कास्ट एस्पिरेशंस का मतलब एस्पर्शंस, एस्पर्शंस, ठीक है। टू कास्ट एस्पर्शंस का मतलब ये है कि दुखदाई या, अ, दुख देने वाली, हम्म, खराब लगने वाली, वो ऐसे बातें कहना, ऐसी बातें सोचना, ऐसी बातें कहना, तो टू कास्ट एस्पर्शंस।
अगला है on the cards. On the cards ये आप इडियम इंपॉर्टेंट है, ये भी ऑन द कार्ड्स का मतलब हो जाएगा, ऑन द कार्ड का मतलब किसी चीज़ का अंदाज़ा लगाना, अंदाज़ा लगाना। जब हम अंदाज़ा लगाते हैं तो उसको ईडियम की भाषा में क्या कहते हैं, हम ईडियम कहते हैं on the cards. On the card, card में अंदाज़ा लगाते हैं ना कि कौन सा पत्ता होगा, ऐसे आप कर लीजिए। ताश के खेल में अंदाज़ा लगाते हैं कौन सा पत्ता होगा, तो एंटीसिपेट। ऑन द कार्ड्स का मतलब एंटीसिपेट, आइडिया लगाना, अंदाज़ा लगाना, हाँ, अनुमान करना। और नेक्स्ट क्या है, to turn over a new leaf, नई पत्ती के रूप में बदल जाना। तो क्या होगा, नई पत्ती के रूप, ये भी क्लियर है अपना, आराम से कह रहा है, ये आराम से ये कह रहा है कि a to change for the better, और अच्छे के लिए परिवर्तन होना। जैसे आप कहते हैं ना परिवर्तन ही प्रकृति का नियम है, हम्म, ये तो कहावत है, शाश्वत है, सत्य। तो to turn over a new leaf, नई लीफ के रूप में बदल जाना, पुरानी लीफ खत्म हो जाना, तो, तो to change for the better, अच्छे के लिए और अच्छे। चेंज इसलिए आता है कि वो सिस्टम जो है और अच्छा हो, पिछली बार से बेहतर हो, हम्म, उसमें नयापन हो, नवीनता हो। To turn over a new leaf का मतलब चेंज। टू की अगला क्या है आपका, to to keep up one's appearance. देखिए to keep up one's appearance, इसका क्या होगा अर्थ, इसका होगा अर्थ आपका कि अपनी चीज़ों को बहुत दिखावा के रूप में प्रस्तुत करना। To keep up an outward show of prosperity, अपनी संपन्नता का अत्यधिक मात्रा में दिखावा करना। To keep up one's appearance, बनाए रखना, अपनी अपीयरेंस को बनाए रखना। तो इसका मतलब होगा कि किसी चीज़ का, धन का, सुंदरता का, हाँ, दिखावा करना, अपनी संपन्नता का। संपन्नता का मतलब धन से इसमें ज़्यादा है, ठीक, सुंदरता नहीं, अपने धन का, अपनी संपत्ति का क्या करना, शो ऑफ करना, ठीक। तो to keep up one's appearance means to keep up an outward show of prosperity, संपन्नता का दिखावा करना। Off and on, off and on important है। ऑफ एंड ऑन का मतलब क्या हो जाएगा, वो स्कूल जाता है off and on, he goes to school off and on, इसका मतलब कभी ये नहीं है, इसका मतलब हो जाएगा कभी कभार, कभी कभार, कभी कभार वो स्कूल जाता है, हिंदी में बोले तो कभी कभार जाता है, कभी कभी जाता है। तो ऑफ एंड ऑन क्या हो जाएगा, ओकेजनली हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक, ऑफ एंड ऑन। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है आपका to take with a grain of salt. To take with a grain of salt का मतलब, इस ईडियम का मतलब हो जाएगा टू टॉक नॉन, ये हो जाएगा to make something meaningful, to take something meaningful, कुछ ऐसा बोलना जिस जो जिसका कुछ अर्थ है। To take with a grain of salt, ग्रेन ऑफ साल्ट का मतलब हो जाएगा कि कुछ ऐसा बोलना, कुछ ऐसा व्यक्त करना जिसका कुछ मतलब है, जिसका कुछ अर्थ है। ठीक, ये सी ऑप्शन आपका है ना, टू मेक समथिंग मीनिंगफुल, कुछ ऐसा बनाना जिसका कुछ अर्थ है। नेक्स्ट वाला तो कई परीक्षाओं में आया, to talk through one's hat, अपनी जो है हैट के थ्रू बात करना, to talk through one's hat, क्या होगा इसका अर्थ? इसका मतलब होगा बिल्कुल बेवकूफ़ी से भरी बातें करना। बेवकूफ़ी से भरी हैट को आप बेवकूफ़ी से जोड़ देंगे, हैट को बेवकूफ़ी से जोड़ देंगे, तो to talk through one's hat, अपनी हैट के थ्रू बात करना, इसका मतलब बेवकूफ़ी से, मूर्खता से भरी हुई बातें कहना। हम्म, तो ठीक, देख लीजिए। अगला क्या है, इंस एंड आउट, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये शायद ना पता हो आपको। इंस एंड आउट का मतलब होता है full detail, full explanation, full detail. Detail किसमें दिया है, ऑप्शन नंबर आपके में देखिए बी में दिया हुआ है। हमको चाहिए I want ins and out of this case. Ins and outs of this case का मतलब हमको पूरी डिटेल चाहिए और जितनी कॉम्प्लेक्सिटी थी सारी एक एक चीज़ें इस केस की चाहिए। किसी भी चीज़ का पूर्ण विवरण आप कहेंगे, पूर्ण विवरण, हिंदी में बोले शुद्ध तो पूर्ण विवरण। आप इंस एंड आउट दीजिए, इसका मतलब क्या दीजिए, इसका मतलब आप पूरा विवरण दीजिए, एक एक बात, एक एक बात बताइए, एक एक जानकारी दीजिए। हम्म, इंस एंड आउट हो जाएगा उसको हम कहेंगे। अगला क्या है आपका, नेक्स्ट है हमारा पास्ड हिमसेल्फ ऑफ। हम अंडरलाइन कर देते हैं, पास्ड हिमसेल्फ ऑफ। इसका क्या होगा, पास्ड हिमसेल्फ ऑफ का मतलब जाएगा अपने आप को बहरूपिया बना लेना, अपने आप को किसी और रंग में ढल लेना या वेशभूषा बदल लेना, वेशभूषा बदल लेना। डिस्गाइज का मतलब होता है अपने आप को छुपा लेना। तो passed himself off, the thief passed himself off मतलब चोर ने अपने आप को भेष बदल लिया, रूप, रंग रूप बदल लिया, डिस्गाइज कर लिया। As a ticket examiner, ticket के एग्जामिनर के रूप में उसने, टिकट कलेक्टर के रूप में उसने बना लिया। तो पास्ड हिमसेल्फ ऑफ का मतलब ये होगा डिस्गाइज हिमसेल्फ, स्वयं को छुपा लेना। और क्या है नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट है आपका show the white feather, show the white feather, show the white feather, इसका अर्थ बताइए। Show the white feather, white feather दिखाना, इसका मतलब देखिए एरोगेंटली नहीं है, इंटीमेसली नहीं, इम्प्रूडेंटली नहीं, सो कायरता के रूप में प्रदर्शित करना। जी, तो वही हम बता रहे थे आपको, कायरता के रूप में प्रदर्शित करना ये हो जाएगा सो द वाइट फीदर, इसका ऑप्शन हो जाएगा ए, हमने बताया। वाइट फीदर को आप जोड़ लेंगे, इंपॉर्टेंट है, आता है परीक्षाओं में, कई परीक्षाओं में आ भी चुका है, तो वाइट फीदर ये भी इंपॉर्टेंट है आपका। तो कायरता के निशान को दिखाना, अपनी कायरता को दिखाना। A brave soldier will never show, एक जो बहादुर सोल्जर है वो कभी नहीं दिखाएगा अपनी कायरता, युद्ध में वो शिवलरिश रहेगा, मतलब बहादुर रहेगा, ठीक। तो ये चीज़ है। अगला क्या है आपका, अगला देखेंगे और लास्ट देखेंगे। ये आपका क्या है, from pillar to post, underline हम कर देते हैं, इसका बताना, from pillar to the post. अब है the poor man moved from pillar, pillar to post to get money. एक जो गरीब व्यक्ति था वो पिलर टू पोस्ट गया, इसका मतलब उसने हर संभव प्रयास किया। हर संभव प्रयास किया का मतलब tried his best, tried his best, ठीक। पिलर टू पोस्ट का मतलब ट्राइड हिज बेस्ट. चलिए हमने ये इडियम है, इसको क्विक रिवीजन कर लेंगे ताकि आपको और अच्छी तरह से याद हो जाएंगे, ठीक। स्पेशल मेहनत करनी होगी इनके लिए, इडियम फ्रेज के लिए। चलिए फिर जो इडियम पढ़ाए थे उनको रिवीजन कर लेंगे। इसका है turn a deaf ear, turn a deaf ear का हमने बताया था ना, कोई ध्यान नहीं देना, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए होगा, पेड नो अटेंशन, मतलब कोई ध्यान ना देना, अनसुना कर देना, टर्न ए डीफ ईयर। अगला क्या है, over head and ears, sir से लेके पैर तक, इसका मतलब क्या, ऑप्शन नंबर बी है, कंप्लीटली, ठीक, पूरी तरह से। Gopi works by fits and starts, fits and start माने अनियमित रूप से, जब चाहा तब कर लिया, तो अनियमित रूप से का मतलब है बी। 43 का मतलब हो जाएगा, अर्थ हो जाएगा बी इस ईडियम का। नेक्स्ट है आपका he had stand on his feet, to stand on his feet का मतलब अर्थ, to stand on his feet का मतलब हो जाएगा अपने स्वतंत्र हो जाना, आत्मनिर्भर हो जाना, किसी के भरोसे ना रहना, पैरों पे खड़ा हो जाना, बताया था आपको। अच्छा अगला है came out of his shell, 45 number पे came out of his shell, इसका अर्थ हो जाएगा option number B, became more sociable, की सामाजिक रूप और अधिक हो जाना। और playing to the gallery, playing to the gallery का मतलब हो जाएगा जो पब्लिक है, जो जनता है, जो मास है, जो क्राउड है, उसको खुश करना। हम्म, और है blood ran cold, blood ran cold का मतलब बहुत ही ज़्यादा हताश, निराश, अंदर से दुखी, झटका लगना जिसे कहते हैं ना, ऑप्शन नंबर डी है आपका, तो इसका हो जाएगा ही वाज डिप्रेस्ड। नेक्स्ट क्या है, ही वाज, तो इसमें आपका हो जाएगा a man in the street, और 48 में मैन इन द स्ट्रीट है, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, a man in the street का मतलब हो जाएगा ए ऑप्शन, इसका मतलब कि एन ऑर्डिनरी पर्सन, एक मैन इन द स्ट्रीट का मतलब एक कॉमन मैन, एक साधारण सा व्यक्ति। हम्म, नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है आपका, इसको देखिए है hadn't a leg to stand on, hadn't a leg to stand on का मतलब होगा ऑप्शन सी हो जाएगा। इसका मतलब उसके पास कोई आशा और बची नहीं है, बहुत पूरी तरह से अब निराश हो चुका है, अब कोई आशा का मार्ग नहीं रह गया है। हम्म, अगला टू कास्ट एस्पिरेशन, हमने बताया था इंपॉर्टेंट है, टू कास्ट एस्पिरेशन का मतलब कि ऐसी बातें कहना जो दुखदाई हैं, ठीक। To cast aspersion, to make unpleasant remark, दुख से भरे, निराशा से भरे कथन को कहना। To cast aspersion on the card, on the card का अर्थ हो जाएगा किसी चीज़ का अंदाज़ा लगाना। कार्ड पत्ते से आप अंदाज़ा लगाते हैं ना कौन सा पत्ता हो सकता है, तो उसको कहिए। एंटिसिपेट का मतलब अनुमान लगाना, अंदाज़ा लगाना। To turn a new leaf, नई पत्ती के रूप में बदलना मतलब चेंज होना, किसी और, और बेहतरी के लिए कोई परिवर्तन होना। To keep up one's appearance, अपनी अपीयरेंस को बनाए रखना, अपनी अपीयरेंस को दिखाना, इसका अर्थ हो जाएगा 53 का C option. To make up an outward show of prosperity, संपन्नता का, धन का, संपत्ति का शो ऑफ करना, ठीक। ऑफ एंड ऑन का मतलब जो कभी कदार, ओकेजनली, है ना के बराबर, ऑफ एंड मतलब ना के बराबर, off and on option number C अक्सर। और to take with a grain of salt, to grain of salt को किससे जोड़ेंगे आप, इसको जोड़ेंगे आप, हमने बताया आपको ग्रेन ऑफ सॉल्ट का है टू मेक समथिंग मीनिंगफुल, कुछ भी ऐसा बोलना जो अर्थ से भरा हुआ है, मीनिंगफुल है, ठीक। अगला है to to talk through one's hat, hat के थ्रू बात करना, तो उसका हैट को आप नॉनसेंस जोड़ेंगे, हैट है नॉनसेंस, हैट पहनना नॉनसेंस, नॉनसेंस है, ऐसे आप जोड़ रहे हैं। तो hat to talk nonsense, nonsense बात करना, टू ये इंपॉर्टेंट है, to talk through one's hat, hat के थ्रू बात करना मतलब बेवकूफ़ी के बारे में बात करना। इंस एंड आउट्स का मतलब पूरा वर्णन, एक एक चीज़ आप बताइए, इस घटना का आप इंस एंड आउट्स बताइए, जो जो हुआ, एक एक चीज़ को, जो उसमें पेचीदगियाँ थी, जो चीज़ें बातें थी, जो एक एक चीज़ है उसको बताइए। इंस एंड आउट का मतलब फुल डिटेल। अच्छा, अगला है passed himself off, passed himself off, passed off का अर्थ हो जाएगा डिसगाइज हिमसेल्फ, स्वयं को किसी और रूप में बदल लेना, यानी कि रंग रूप बदल लेना। ऑप्शन हो जाएगा सी आपका, ठीक। अगला है वाइट फीदर, वाइट फीदर को फीदर हमने बताया ना, वाइट फीदर ईडियम को आप जोड़ लेंगे कायरता से। वाइट फीदर, वाइट तो शांति का प्रतीक है, लेकिन समझने के लिए वाइट फीदर है ना, इसको जोड़ लिए कायरता से, वाइट फीदर कावर्डीज, तो कायरता के निशान दिखाना ऑप्शन नंबर ए है 59 का, कायरता के चिन्ह दिखाना, कायरता प्रदर्शित करना अपनी। हम्म। अगला है मूव्ड पिलर टू पोस्ट का मतलब हर पिलर से पोस्ट तक के लिए प्रयास करना, मतलब एड़ी चोटी का जोड़ लगाना, सबसे ज़्यादा प्रयास करना, भरसक प्रयास करना। ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका डी। चलिए स्टूडेंट्स, ये हमने आपको कुछ बताया ईडियम फ्रेज, ठीक, ये इंपॉर्टेंट है और इसी तरह से नेक्स्ट क्लास के लिए वेट करिए, ठीक। हम आपको फुल, जैसे हमने बताया ना, फुल पूरे आपको ईडियम फ्रेज जितने हैं इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट वाली वो कवर करा रहे हैं, क्लास कोई मिस मत करिए, इंपॉर्टेंट हैं आपके कमिंग एग्जाम के लिए। जो इंग्लिश की अगर बात करें, ठीक, इंग्लिश में हम आपको इसके अलावा मिस स्पेल्ड भी देंगे, सब वोकैब का तो पूरा मिलेगा, ठीक, वोकैब का पूरा मिलेगा, बस आपका साथ पूरा चाहिए। चलिए फिर मिलेंगे, नमस्ते।